नमस्कार, Adhyatm Aur Jyotish चैनल में आप लोग का स्वागत है। इस चैनल में मैं bhavishya malika के ऊपर चर्चा कर रहा हूँ। bhavishya malika एक ऐसा ग्रंथ जो पंचसखाओं ने लिखा, एक अद्भुत ग्रंथ, और जिसकी डिकोडिंग जो है प्रॉपर नहीं हो पा रही। और इस सिलसिले में मैं shankaracharya जी से भी मिला। आइए ये एक ऑडियो सुनते हैं। ये ऑडियो एक बहुत बड़ी क्रिया योगी मेरी दोस्त हैं, उनका है, और उन्होंने मुझे ये ऑडियो भेजा, इसको सुनते हैं।
हेलो सलिल जी, आ, आपके कुछ पुराने वीडियोस जो मैंने देखे थे अबाउट bhavishya malika, उसमें से कहीं कुछ कनेक्शन निकल आया हमारा, और I called you up and then we discussed a lot about it. After that we met and काफ़ी सारी चीज़ें उसके बारे में अनफोल्ड हुई। ग्रेजुअली आपने उसका सही मतलब समझा, वो चीज़, वो कनेक्शन आपने आप हमारा क्रिया योग से वापस जुड़ गया। आप उसके कॉन्टेक्स्ट में shankaracharya जी से मिले। थोड़ा लोगों को बताएंगे प्लीज़, shankaracharya जी से आपकी क्या बात हुई, bhavishya malika क्या कहना चाहती थी 600 इयर्स बिफोर, और वो कुछ कहना चाह रही थी। आफ्टर that जो भी इवोल्यूशन हो रहा है या तो जो भी लोग जागृत हो रहे हैं, तो फिर वो पुरानी चीज़ें लेके हम लोग क्या करना चाह रहे हैं यहाँ पर। मैं समझती हूँ जहाँ तक जो क्रिया योग की मेरी समझ है या प्रैक्टिस है, मैं मानती हूँ क्रिया is infinite and everywhere in all walks of life. उसको हर कदम, हर, हर एक पल अपनी समझ से, अपनी सूझबूझ से, अपनी आंतरशुद्धि से रीडिफाइन करते ही रहना चाहिए। कोई पुरानी चीज़ें या कोई भी पुरानी बातें दोहरा के हम लोग क्या करना चाह रहे हैं, एक धर्म युद्ध करना चाह रहे हैं। मेरी समझ ये कहती है कि जो भी कोई क्रिएटर है, मैं नहीं जानती वो भगवान है, हम है, कौन है, I don't know anything about it, but still जो भी क्रिएटर है वो कभी डिस्ट्रक्टर नहीं हो सकता, वो कभी डिस्ट्रक्शन करना चाहता ही नहीं है। हम लोग रोज़ एक नई चीज़ की तलाश में रहते हैं, हम वो ढूंढते हैं, और जो भी प्रयास जितने ही सही मन से करे, सही दिल से करे, वो एक योग का माध्यम है। इतनी समझ I think आज के जीवन में सभी लोग अपना ले तो I don't think any religion और any god is required any more.
मुझे जानना था कि, कि आपकी shankaracharya जी से डिटेल में क्या बात हुई, जो मेरी समझ है, is it going in the same direction? Whatever we have discussed in our personal meeting, is it the things which he is trying to convey to the to people? Let us know.
मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूँ कि bhavishya malika के बारे में कोई संदेह नहीं है और bhavishya malika एक अद्भुत ग्रंथ है और बहुत सही और सटीक लिखा गया है, लेकिन उसका दुरुपयोग कर रहे हैं सब लोग, दुरुपयोग नहीं कर रहे हैं। पंडित काशीनाथ जी जो है इसका दुरुपयोग कर रहे हैं। पंडित काशीनाथ जी ने, मैं मैडम आपको बताना चाहता हूँ कि उन्होंने एक, एक प्रोपेगेंडा चलाया हुआ है पूरी देश में। 2020 में कोविड जब आया तो कोविड को उन्होंने आधार बनाया और आधार बनाने के बाद हिंदी भाषी क्षेत्र में वो उन्होंने कुछ लोगों को अपने ग्रिप में लिया और अपना ग्रिप में लेने के बाद जो है एक माया जाल फैलाया। कुछ तीन चार लोगों को ऐसा दायित्व दिया कि आप लोग बात करिए और बात करने के बाद जो है उनको बताइए कि प्रभु आ गए हैं, प्रभु आ गए हैं। पंडित काशीनाथ जी ने कभी ये नहीं बोला कि उनका पुत्र kalki है, लेकिन उनकी जो धारा है वहाँ पे इसको इस्तेमाल किया जाता है। आपने सवाल किया है कि shankaracharya जी से मेरी क्या बात हुई। shankaracharya जी से मेरी कई मुद्दों पे बात हुई। काशीनाथ जी की टीम कहती है कि भागवत जो है उसमें बहुत छेड़छाड़ की गई है, पुराणों में छेड़छाड़ की गई है और पूरे ग्रंथों में छेड़छाड़ की गई है, उनकी सत्यता पे सवाल उठाया है। और सत्यता पे सवाल उठाने के बाद बहुत से ऐसे कमेंट्स हैं, यदि मैं इसको बोलूँगा अपने चैनल में तो बवंडर हो जाएगा। तो shankaracharya जी से मिलना एक बहुत ही सुखद अनुभव था। दोबारा भी मुलाकात हो रही मेरी उनसे और मैंने उनसे पूछा bhavishya malika के बारे में, तो उनका ये कहना था कि bhavishya malika के बारे में मैं बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं करूँगा, क्योंकि bhavishya malika जो है वो अभी ना तो पूरी उनके पास है और ना उन्होंने कभी देखी। भविष्य पुराण पे उन्होंने बोला कि हाँ, भविष्य पुराण बिल्कुल सही है। भागवत के बारे में बात करी, कृष्ण के बारे में बात किया। मैंने उनको राम, भगवान श्री राम, श्री कृष्ण के बारे में उनसे चर्चा करी, उनकी क्रियाओं के बारे में चर्चा करी, उसका उन्होंने काफ़ी अच्छा मुझे उल्लेख दिया, बताया, समझाया। और इसके बाद मैंने पुनः bhavishya malika के बारे में जब चर्चा करी तो उन्होंने बोला कि वो स्वयं मतलब इस पे ज़्यादा विश्वास नहीं करते, लेकिन हाँ कुछ गुप्त बातें हैं जो yug parivartan में मायने रखती हैं, उसके बारे में हल्का सा हिंट दिया, लेकिन उन्होंने बोला अभी वक्त नहीं आया। मैंने जब काशीनाथ जी के बारे में पूछा तो उन्होंने अनभिज्ञता प्रकट करी कि वो इस व्यक्ति को नहीं जानते, और मठ में जितने भी लोग थे उन सबको बहुत आश्चर्य हुआ कि ये सब क्या हो रहा है। बहुत ही सुखद और एक ऐसी अनुभूति shankaracharya जी से बात करने में उन्होंने बताया। उन्होंने क्रिया योग के बारे में बताया कि अल्टीमेट योग है और अगले yug parivartan में क्रिया योग का बहुत योगदान है। क्रिया योग के साथ में क्रिया योगियों का बहुत बड़ा स्थान है। ये स्थान के साथ साथ रोल रहेगा yug parivartan के लिए। और मैं आपको बताऊं, जितने भी महान विभूतियां हैं सब योगी पुरुष होते हैं। किसी को भी देख लीजिए आप, साधना करके परमात्मा के करीब जाने की वो कोशिश करते हैं। तो उस बारे में उनसे चर्चा हुई। कलयुग के बारे में उन्होंने बोला कि वो चार लाख बत्तीस हज़ार साल वाला जो फंडा है उसके बारे में उन्होंने बोला कि मैं उसको ही मान के चलता हूँ क्योंकि शास्त्रों में ऐसा लिखा गया है और मैं उसके खिलाफ नहीं जा, जा सकता। हालांकि काशीनाथ जी को जो टीम है वो चार लाख बत्तीस हज़ार का, का एक फार्मूला को कैंसिल करते हैं और वो पाँच हज़ार के फार्मूले में जाते हैं। उनकी अपनी कैलकुलेशन है। और मैं आपकी बात से पूर्ण सहमत हूँ कि एक प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है और एक कुछ मुट्ठी भर लोग जो हैं इस देश की sanatan परंपरा को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें अब shankaracharya जी का काम है कि वो, हालांकि उन्होंने बिल्कुल इसको निगलेक्ट कर दिया कि आचार्य जी इसमें कोई दम नहीं है, सब बेकार की बातें हैं और अभी कोई प्रभु या किसी परमात्मा के आने का कोई वक्त नहीं है। लेकिन कुछ एनर्जीज, कुछ अच्छी आत्माएं हैं और इसके बारे में उन्होंने मुझे हिंट दिया कि कौन-कौन सी, कौन-कौन सी एनर्जी कहाँ से आएंगी, कैसे आएंगी, क्या करेंगी। ये सब बातें चर्चा में हुई। मैं आपसे व्यक्तिगत रूप में जब मिलूंगा तो मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या चर्चा हुई। लेकिन जहाँ तक आपका जो वो था पंडित काशीनाथ जी के बारे में जो आपने मुझको फ़ोन करके पूछा था, उसके लिए उन्होंने बिल्कुल नकारा और पूरी टीम ने भी नकारा। और मैं आपको बताता हूँ मैडम कि पूरी odisha में जहाँ जहाँ मैं लोगों से मिला वो bhavishya malika पढ़ते हैं, सब कुछ है, लेकिन पंडित काशीनाथ की धारा में जो अंदर होता है, क्योंकि मैं वहाँ पे अंदर तक जा चुका हूँ, वहाँ पे जो होता है वो मुझे भी कभी-कभी हंसी आती है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो एक प्रोपेगेंडा है और कुछ नहीं है। और shankaracharya जी ने वही बोला, उन्होंने बोला भविष्य पुराण पढ़िए, भारत अपने पुराणों को पढ़िए, भागवत पढ़िए। हालांकि काशीनाथ जी की टीम सब बोलती है कि ये सब बेकार है, इस पे मत पढ़ो आप, सिर्फ आप पंडित काशीनाथ को सुनो और वो जो बोलें उसको फॉलो करो। तो shankaracharya जी ने, जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से, कि puri के shankaracharya और बाकी जितने भी हमारे shankaracharya हैं वो उनके ऊपर शिव का आशीर्वाद होता है। puri एक तीर्थ धाम होता है। shankaracharya जी साक्षात jaggannath से बात करते हैं। वो, वो एक तेज है, वो एक चेहरे को देखिए आप, आपको लगेगा कि आप कहीं ना कहीं कुछ है। तो ये सब चीज़ें जब आप देखते हैं ना तो आपको एक मन में विश्वास होता है। तो मैं आपको फिर बताना चाहता हूँ कि उन्होंने क्रिया योग के बारे में एक बहुत अच्छा, अच्छी बात बोली, कृष्ण के बारे में बोला और कलाओं के बारे में हम लोगों ने चर्चा करी और भविष्य पुराण के बारे में उन्होंने बोला, bhavishya malika के बारे में उन्होंने बोला कि उनको बहुत ज़्यादा इसके बारे में नहीं पता, वो ना ही वो समझना चाहते हैं, क्योंकि जो परंपरा चली आ रही है वो परंपरा का वो पालन कर रहे हैं। और ये मेन मुद्दा था। और मैं आपके ऑडियो को इस वीडियो में यूज करके अपने फॉलोअर्स को भी बताना चाहता हूँ कि देश में अब जबकि एक sanatan की परंपरा चारों तरफ दिखती है, तो हमें उस sanatan को का आनंद लेना है और उसमें हर प्रकार के प्रोपेगेंडे से बचना है, क्योंकि हमारे देश की जनता बहुत मासूम है और मासूम लोगों को ही फंसाया जाता है और कुछ मुट्ठी भर लोग फंसाते हैं। ये एक परंपरा रही है इस देश में। हम लोग साधु संतों पे बहुत बिलीव करते हैं, कथावाचकों पे बिलीव करते हैं, लेकिन मैडम मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यही लोग जो होते हैं वो हमारी भावनाओं को कुठाराघात करते हैं, उनको तोड़ते हैं। और मैं आपकी सराहना करूँगा कि आपने मुझे एक ऑडियो के माध्यम से पूछा और मैं आपके ऑडियो के माध्यम से आपकी बात को पूरी दुनिया को भेज रहा हूँ, वो सुनेंगे। और shankaracharya जी के बारे में आपको पहले ही बता दिया कि एक अद्भुत साक्षात हम शिव बोल सकते हैं। नमस्कार।